इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Active Block IPR 25 Tabulate Beta Blocker नामक दवाओं के समूह से संबंधित है. इसका इस्तेमाल high blood pressure, यानि की hypertension, एंजाइना, यानि की हृदे संबंधित सीने में दर्द, और अनियमित हृदे रिदम, यानि की हृदे की धरकन में अनियमिता, यानि की एरिथमिया के इलाज के लिए किया जाता है. यह migraine, भविश्य में दिल के दोरे और stroke को रोकने में मदद करता है. Active Block IPR 25 Tabulate को अकेले या अन्य दवाओं के साथ लेने की सलाह दी जा सकती है. हर दिन इसे नियमित रूप से एक ही समय पर ले जाता है. इस दवा को पूरी तरह से असर करने में कुछ हफ्ते लग सकते हैं, और आपको इसे उम्र भर भी लेना पर सकता है. अगर आप बहतर महसूस करने लगे हैं, तो भी इसे लेते रहना जरूरी है. हाई ब्लड प्रेश वाले अधिकांच लोगों में कोई लक्षन दिखाई नहीं देता है, लेकिन अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं, तो आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है. एक्टी ब्लोक आई प्यार 25 टेबले के मुख्य साइड इफेक्ट थकान, सिर्ध दर्द, धीमी हिरदय गती, चक्कर आना और मिचली आना है. ये आमतोर पर हलके और अल्पकालिक होते हैं. इसके कारण कुछ लोगों में सांस फूलने और बलड प्रेश कम होने जैसी समस्य साइड इफेक्ट के जोखिम को कम करने के लिए आपका डॉक्टर संभवता दवा को कम खुराक से शुरू करेगा और धीरे धीरे इसे बढ़ाएगा. अगर साइड इफेक्ट आपको परेशान करता है या नहीं जाता है तो डॉक्टर से परामर्ष करें. इसे लेने से पहल अगर आपको लिवसंबंधी कोई समस्या है तो डॉक्टर को बताएं. धो सकता है कि यह धीमी हिर्दै गती, सकुलेशन की गंभीर समस्याओं, गंभीर हॉट फेलियर या लो ब्लड प्रेश से प्रभावित लोगों के लिए उप्यूक्ट न हो. गर्भवती महिलाओं और स अगर आपको अपना ब्लड प्रेशन नियमित रूप से चेक करना चाहिए. शराब पीने से बचें क्यूंकि इससे साइड इफेक्ट बढ़ सकते हैं. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें